Hello students, welcome back to CG Sikcha. I am Taranum, your English educator from CG Sikcha. And today in this class, we are going to read our next chapter from your Honnbill book, chapter number 7. And the name of chapter is The Adventure written by Narlikon. Okay, so students, आज की इस class में हम आपके class 11th Honnbill book का chapter number 7, जिसका नेम है The Adventure, उसको हम read out करने वाले हैं. So, ये जो आपका chapter है The Adventure, ये थोड़ा सा complicated आप लोगों को लग सकते हैं. Actual में ये difficult नहीं है chapter, बस थोड़ा सा complicated हैं. इसलिए इस chapter को start करने से पहले मैं आपको इस chapter का थोड़ा सा introduction बता देती हूँ, कि actual में इस chapter में हम क्या पढ़ने वाले हैं. तो इस chapter के जो main character हैं, जिनका name रहेगा आपका गंगधर पन्त. ठीक हैं, गंगधर पन्त जो हैं, वो एक historian रहते हैं. Historian means, वो history के बारे में बहुत सारे research करते हैं, history के बारे में बहुत पढ़ा करते हैं. तो जो गंगधर पन्त हैं, वो by car कहा जा रहे थें, मुंबाई जा रहे होते हैं. जब वो मुंबाई जा रहे होते हैं, उस time भी उनके दिमाग में क्या चलते रहते हैं? history की बाते चलते रहती है क्योंकि वो historian रहते हैं और पूरे time सिर्फ उनके दिमाग में history की बाते चलते रहती है और जैसे ही वो अपने car में मुंबाई की जाते रहते हैं उसी time पे उनका accident हो जाता है और जब उनका accident होता है वो जो भी बाते सोचते रहते थे history के बारे में actual में जब उनका accident होता है और जब वो coma में पहुच जाते हैं और coma में पहुचने के बाद जब उनको होश आता है तो वो कहां रहते हैं उनहीं बातों में जो बाते वो accident से पहले सोच रहते हैं मतलब वो कुछ बातों को भूल जाते हैं और अपने हिस्ट्री में पहुँच जाते हैं एक्चुल में स्टूडेंट्स यह जो चैप्टर आपके बुक हॉन्बिल में दिया हुआ है यह एक बड़े इसे बुक का एक छोटा सा हिस्सा दिया हुआ है जिसका स्टार्टिंग का पोर्शन नहीं दिया हुआ था जो अभी मैंने आपको बताया और इसके आगे से डिरेक्ट आपके चैप्टर में दिया गया है कि कैसे उनका एक्सिडेंट होता है और कैसे वो सारा हिस्ट्री से रिलेटेड जो भी बाते वो सोस्ते रहते थे वो चीज को वो देखते हैं त तो आई होब कि अब आपको यह चैप्टर समझने में थोड़ा कॉंप्लिकेशन कम हुगां तो स्टार्ट करते हैं हमारे यह चैप्टर अब यहां पर देखें कि अभी मैंने आपको बताया कि वो बाइकार कहां जा रहे होते हैं मुंबाई जा रहे होते हैं और जब वो कार के थ्रू मुंबाई जा रहे होते हैं तो उनके दिमाग में क्या चलते रहता है हिस्ट्री की बाते चलते रहती और जैसे ही वो कोमा में पहुशते हैं एक्सिडेंट के बाद में तो उनका दिमाग अभी भी कहा है, उन्हीं बातों में जो वो एक्सिडेंट से पहले सोच रहे थे, मतलब वो अब पीछे चले गए हैं, हिस्ट्री में पहुच गए हैं, इतिहास में पहुच गए हैं, तो जो आपका ये चैप्टर स्टार्टिंग से दिया है, इस स्टार्ट गंगधर पंत, जो हमारी इस चैप्टर के, या फिर इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर हैं, गंगधर पंत जो हैं, वो क्या कर रहे हैं, आप कोमा में पहुच चुके हैं, उसके आगे का दिया हुए चैप्टर में, और वो कोमा में पहुच चुके हैं, और उनके दिमाग में, को गंगधरपंत सिर्फ क्या कर रहे हैं उस सब चीजों को अपने दिमाग में इनेजिन कर रहे हैं सिर्फ सोच रहे हैं उनके साथ एक्चुल में यह रियल में नहीं हो रहे हैं तो जैसे हमारा चैप्टर स्टार्ट होता है गंगधरपंत इस चीज को सोच रहे हैं उनके route से मतलब वो train के थ्रू Bombay जा रहे हैं ऐसा वो कोमा में लेटे-लेटे क्या कर रहे हैं अपने दिमाग में सिर्फ imagine कर रहे हैं तो वो जीजा माता एक्सप्रेस से कहां जा रहे हैं पुने बॉंबे जा रहे हैं जिसका डेकन क्वीन ये भी एक ट्रेन का नाम है उससे बहुत ज्यादा फास्ट एक्सप्रेस है ये जीजा माता एक्सप्रेस उसके थ्रू वो बॉम्बे जा रहे हैं और पुने के बाहरी एरिया में बोल सकते हैं कोई भी टाउन या फिर विलेजिस नहीं है और जब वो ट्रेन के थ्रू बॉम्बे जाते होते हैं तो सबसे पहला ही स्टॉप आता है लोनावला जो की वो 40 मिनट के बाद पहुशते हैं और जो घाट सेक्शन है आप लोगोंने हिस्टरी के बुक में पढ़ा होगा घाट सेक्शन मिन्स जो वेस्टन के घाट के बारे में हमने पढ़ा exactly वही है ये कि western guard से जब वो cross करते रहते हैं तो वो देखते हैं कि सारी चीजे वैसी ही है जैसे गंगाधरपंद को पता है The train stopped at carjart only briefly and went on at even greater speed It rode through Kaliyan और जो train है वो थोड़ी देर के लिए कारjart जगह पे रुखती है बहुत थोड़ी समय के लिए और उसके बाद उस train का speed और भी ज़्यादा बढ़ जाता है और वो बहुत ही fastly कहां पहुँच जाता है train Kaliyan पे पहुच जाता है ये सारी चीजे गंगाधर अपने mind पे क्या कर रहे हैं बस imagine कर रहे हैं Meanwhile, the racing mind of Professor Gaitonde had arrived at a plane of action in Bombay अब ये जो Professor Gaitonde है ये हमारे स्टोरी के second main character है ठीक है First character हम किन के बारे में पढ़ रहे हैं गंगाधर पंत के बारे में पढ़ रहे हैं और ये Professor Gaitonde जो है वो आपका second character है Meanwhile, the racing mind of Professor Gaitonde had arrived at a plane of action in Bombay तो बीच में जो Professor Gaitonde है उनका जो प्लैन है वो ठीक Bombay जाने के बीच में आता है Indeed, as a historian he felt he should have thought of it sooner और जो गंगाधर पंत है वो क्या है? Historian है तो वो कुछ भी चीजे सोचते थे तो उनका ऐसा लगता था कि ये सोच मुझे पहले ही सोच लेनी चाहिए थी He would go to a big library and browse through history books अब वो सोच रहे हैं कि वो Bombay जाकी क्या करेंगे तो वो Bombay जाएंगे तो एक बड़ी से library पे जाएंगे और वहाँ पे वो कुछ history के books को लेंगे That was the surest way of finding out how the present state of affair was reached He also planned eventually to return to Pune and have a long talk with Rajendra Desh Pandey who would surely help him understand what had happened अब उसके बाद जो गंगाधर पंत है वो सोचते हैं कि That was the surest way of finding मतलब वो history की book ले करके पढ़ेंगे और ये history का book ही है जो उनको बता सकता है कि actual में क्या हुआ है अब यहाँ पर हमको ये समझ में आ रहे हैं कि गंगाधर पंत भली कोमा में लेटे-लेटे imagine कर रहे हैं लेकिन वो अपनी imagination में भी क्या है confused है ठीक है क्योंकि वो तो अभी अपने present में नहीं है वो किसके बारे में सोच रहे हैं past के बारे में सोच रहे हैं इसलिए जो गंगाधर पंत हैं वो थोड़े से confused रहते हैं और सोचते हैं कि history का book जब वो पढ़ेंगे तो यही best तरीका है कि वो आज के present state मतलब आज में जो भी चीजे हो रही है उसको वो क्या कर पाएंगे समझ पाएंगे तो फिर वो plan करते हैं कि जब वो पूने से पूने जब return आएंगे तो वो एक long talk मतलब उनके एक दोस्त रहते हैं जिनका नाम रहता है राजेंदर देश पांडे तो जब वो पूने वापस आएंगे तो अपने इस दोस्त से काफी लंबे समय तक बात करेंगे और गंगाधर पन्त को इस बात से surety भी है वो इस बात से sure भी है कि शायद राजेंदर देश पांडे जो है वो सारी चीज़े को समझेंगे और बताएंगे कि actual में क्या हुआ है ठीक है अब उसके बाद जो गंगाधर पन्त है वो ऐसा इसले सोच रहे है क्योंकि वो एक्ट्वल में कन्फियूज है क्योंकि वो जो सोच रहे है उससे present की चीज़े रिलेट नहीं हो पा रही है इसले वो सोचते हैं कि इतनी बड़ी दुनिया में जो उनका दोस्त है जिनका नाम है राजिंदर देश पांडे क्या वो अभी भी इस दुनिया में है फिर आगे वो continue करते हैं और सोचते हैं कि जो उनका ट्रेन है एक बड़े से टनल में आ करके रुख जाता है It was a small station called Sarhad and Anglo-Indian in uniform went through the train checking permits अब वहाँ पे जहाँ पे उनका train आकर के रुखते हैं वहाँ एक छोटा सा station रहता है जिसका नाम रहता है Sarhad और उस Sarhad station पे कुछ Anglo-Indians Anglo-Indians कौन होते हैं जो out of India से आकर के पूरे तरीके से इंडिया में आकर के settled हो जाते हैं तो जो Anglo-Indians men लोग रहते हैं उन लोग वहाँ पे टिकर चेकिंग करते रहते हैं और यहाँ से अब इस station के आगे का जो एरिया है वहाँ पे British Raj means जहाँ पे अंग्रेजों का शाषन हुआ करता था वह राज अब चालू होता है और वहाँ पे उस train के अंदर एक खान साहिब नाम के एक इनसान बैठे हुए रहते हैं जो कि गंगधर पंथ से पूछते हैं कि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप पहली बार क्या कर रहे हैं ट्रैवलिंग कर रहे हैं Yes, the reply was factually correct गंगधर पंथ had not been to this Bombay before He ventured a question and खान साहिब how will you go to Peshawar तो जैसे ही जो खान साहिब है वो गंगधर पंथ से पूछते हैं कि आप चाहिद पहली बार क्या कर रहे हैं ट्रैवलिंग कर रहे हैं पहली बार आप Bombay जा रहे हैं और उसके बाद वो खान साहिब से कोशन पुछते हैं कि खान साहिब आप किस तरीके से पेशावर जाएंगे तो खान साहिब रिप्लाइ करते हैं कि यह जो ट्रैन जिस पे हम लोग बैठे हुए हैं जी जामाता एक्स्प्रेस यह विक्टोरिया टर्मीनस तक जाता है और मैं आज की राद सेंट्रल से क्या लूँगा एक फ्रॉंटायर मैल लूँगा उसके पाद गंगा धरपन फिर से कोशन करते हैं कि यह जो ट्रैन है वो कितनी दूर तक जाता है और कौन से रास्ते से हो करके जाता है यह जो ट्रैन है बौंबे से देल ही जाता है तर लाहूर जाने के बाद फिर पेशावर जाता है और यह बहुत ही लंबा सफर होता है और खांसाहिब बता रहे हैं कि और आफिर हम्ह터 में एक दिन के बात पर आऎक मैं क्या करूँगा पेशावर पहुच पाऊंगा thereafter Khan Sahib spoke a lot about his business and Ganga Dharpant was a willing listener और इसके बाद जो Khan Sahib है वो अपने business को लेके काफी सारी बाते Ganga Dharpant से करते हैं और Ganga Dharpant उनकी बातों को सुनते हैं for in that way he was able to get some flavor of life in this India that was so different जब उन लोग बात करते रहते हैं तो उस time पे to get some flavor of life means अपनी जिन्दगी का flavor means बहादुरी की पेशावर में और इंडिया के लोगों में पेशावर के लोगों और इंडिया के लोगों का life कितना different है ये सारी चीजे वो अब सोचने लगते हैं the train now passed through the suburban rail traffic उसके बाद जो train है वो suburban area से होकर की गुजरता है the blue carriages carried the letters GBMR on the side greater Bombay metropolitan railway explained खान साहिब और उसके बाद जैसे उन लोग सब urban rail traffic से होकर की गुजरते हैं तो जितने भी carriages मतलब rail का जो डिबबा होता है ठीक हैं तो जितने भी carriages लोग रहते हैं उसमें एक letter लिखा हुआ होता है और वो letters कौन-कौन से होते हैं GBMR GBMR का full form क्या होता है greater Bombay metropolitan railway ये खान साहिब गंगा धरपन को समझाते हैं see the tiny union jack painted on each carriage a gentle reminder that we are in British territory और हर carriage में छोटे-छोटे union jack भी क्या हुए रहते हैं paint हुए रहते हैं मतलब train के हर एक डिबबे में ये letter GBMR लिखा होता है और छोटा-छोटा jack paint हुए रहता है ताकि लोगों इस बात को remind कर सके कि अब उन लोग British territory में मतलब अंग्रेजों का जहां सासन होते हैं उस राज में अब क्या कर रहे हैं आने वाले हैं दे ट्रें बिगें टो slow down beyond dadar and stopped only at its destination Victoria Terminus अब जो train है वो थोड़ा सा उसका speed slow हो जाते हैं उन लोग अब दादर station पर रूख जाते हैं और यहां के बाद मतलब दादर station में रुकने के बाद वो train जो है direct अपनी destination मतलब अपनी मंजिल Victoria Terminus में जा करके रुकता है the station looked remarkably neat and clean जो station है वो बहुत ही काफी साफ सुतर दिखाई देता है the staff was mostly made up of Anglo Indians and Parsis along with a handful of British officers और वहां पे इस station में जितने भी staff वाले रहते हैं उसमें जैसे कुछ लोग Anglo Indians के रहते हैं कुछ लोग रहते हैं पार्सीज के और कुछ लोग जो रहते हैं वो British officers रहते हैं as he emerged from the station गंगधर पन्थ found himself facing an imposing building और जैसे ही वो station तक पहुसते हैं तो गंगधर को एक building दिखाई देता है वो building कौन से होता है आगे हम the letters on it proclaimed its identity to those who didn't know this Bombay landmark और उस building के उपर जो भी letter लिखा रहते हैं वो इस बात को proclaim इस बात को announce कर रह होता है कि वो ही building का क्या है पहचान है जो लोग उस Bombay landmark को मतलब Bombay को नहीं जानते हैं वो उस building में लिखे हुए letters को पढ़कर के जान जाएंगे कि वो building actual में क्या है और वहाँ पर क्या letter लिखा होता है East India House headquarters of the East India Company East India Company का वो East India House का मतलब headquarter रहता है ठीक है मतलब जितने भी East India Company के जो works होते थे इस headquarters में होते थे जो buildings गंगा धरपन्त ने देखा वो actual में कौन सा building था headquarter था East India Company वालों का prepared as he was for many socks प्रोफेसर गाइतोंडे had not expected this उसके बाद जो was for many socks उनको बहुत सारे socks मिलते हैं socks means कि वो कुछ और सोचे रहते हैं उनको उस Bombay में बहुत कुछ अलग दिखाई देने लगता है वो सोचते हैं कि उनके imagination क्योंकि उनका imagination कहा है भी past में आपको फिर से बता दो student जो भी हम लोग read कर रहे हैं अक्चौल में गंगा धर्पंथ इसको क्या कर रहे हैं सिर्फ कोमा में लेटे-लेटे imagine ही कर रहे हैं तो वो imagine करते हैं तो उनको बहुत सारे socks लगते हैं कि वो actual में वो past का सोच रहे हैं present में तो बहुत सारे चीजे changes हैं इसलिए बहुत सारे उनको socks मिलते हैं जो professor गाइतोंडे हैं वो इन सब चीजों को expect नहीं कर रहे होते हैं the East India Company had been wound up shortly after the events of 1857 at least that is what history books said फिर वो सोचते हैं कि जो East India Company है वो 1857 के incidence से 1857 में जो घटना हुई थी उससे पहले क्या हो थे warm up हुए थे और कम से कम ये वाली बात तो history books से मेरे को पता चली है ऐसा गंगा धरपन सोच रहे हैं क्योंकि बहुत सारी चीजे तो उनको लग रही है तो कम से कम एक चीज तो ऐसी है जो history books से मुझे confirm पता चली है येट here it was not only alive but flourishing so history had taken a different turn perhaps before 1857 how and when had it happened he had to find out अब उसके बाद वो सोचते हैं कि history में कई सारी वो book वगेरा पढ़े उनको कई सारी चीजे changes लगी और ये चीज लगा कि history book ने मुझे ऐसा बताया है और history आगे वो सोचते हैं कि history में भी बहुत सारी चीजे अब change हो गई है शायद 1857 के incidence उस time पे जो भी घटना हुआ था उसके पहले की सारी चीजे बदल गई है और ये सब कुछ कब और कैसे हुआ मुझे ये चीजों का पता लगाना है ऐसा गंगा धरपन अब अपने mind में सोचते हैं अब उनको क्या करना है कि history में ये सारी चीजे कैसे change हो गई और कब change हो गई ये question को अब वो ढूंडने लग जाते हैं अब वो ढूंडेंगे कैसे इस question का answer अब हम आगे rate करेंगे as he walked along horn by road as it was called he found a different set of shops and office buildings अब उसके बाद वो चलते चलते horn by road ये एक road का नाम है तो horn by road में वो चलते हुए जाते हैं वहाँ पर वो देखते हैं कि वहाँ पर कई सारा दुकान होता है कई सारे offices होते हैं कई सारे buildings होते हैं there was no handloom house building instead there were boots and wool work departmental stores imposing offices of layoffs, barclays and other british banks as in a typical high state of a town in England फिर वो सोचते हैं इतने सारे यहाँ पर shops हैं, offices हैं, buildings हैं लेकिन वहाँ पर कोई भी handloom house building नहीं होता है बलकि handloom house building के जगह पर वहाँ बहुत सारे boots के shop होते हैं Woolworth departmental stores होते हैं, बहुत सारे offices होते हैं, layoffs के, barclays होते हैं और बहुत सारे british लोगों के banks होते हैं जैसे कि England में उची-उची buildings होते हैं, उसी तरीके से Britishers लोग के वहाँ पर banks होते हैं अब वो एक छत्रपती सीवजी टर्मीनस वहाँ जाना चाहते थे और वहाँ जाने के लिए सबसे पहले वो कहां जाते हैं, home street में वो right turn करते हैं और उसके बाद वो Forbes building में enter करते हैं और वहाँ पर एक receptionist रहती है, उससे जा करके question करते हैं और उनको बताते हैं कि मैं विने गायतोंडे से मिलना चाहता हूँ अब विने गायतोंडे कौन रहते हैं, गंगधरपन के बेटे रहते हैं she searched through the telephone list, the staff list and then through the directory of employees of all the branches of the firm she shook her head and said, I am afraid I can't find anyone of that name either here or in any of our branches are you sure he works here, और जो receptionist है, अब वो क्या करती है, वीने गायतोंडे नाम से वो पूरे telephone list में सर्च कर लेती है, अपने staff logo का जो लिस्ट रहता है, उसमें सर्च कर लेती है अपने employees logo जो लिस्ट रहता है, उसमें सर्च कर लेती है और अपना वो सर हिलाती है और कहती है कि मैं इस बात से मुझे डर है, कि इस नाम का कोई भी इंसान हमारे ब्रांच में काम नहीं करता है कि इस नाम का कोई भी वैक्ती हमारे इस ब्रांच में काम करता है अब ये सुन करके जो गंगा धरपन्त रहते हैं, उनको थोड़ा सा अजीब भी रगता है क्योंकि ये सारी चीजे उनके लिए पूरी तरीके से नाम एक्सपेक्टड नहीं होती है और फिक गंगा धरपन्त आगे यह सोचते हैं कि वो खुद इस दुनिया में जिन्दा है या नहीं ठीक है और अगर इस बात की गैरेंटी नहीं है कि वो खुद इस दुन्या में जिन्दा है कि नहीं तो कैसे इस बात की गैरेंटी होगी कि उनका जो बेटा है वो इस दिन्या में जिन्दा होगा हो सकता है कि वो वास्तों में अभी पैदा ही ना हुआ हो अब गंगा धरपंत ऐसा क्यों सोच रहे हैं वो इसलिए ऐसा सोच रहे हैं क्योंकि वो अभी बहुत पीछे जा चुके हैं उनके कोमा के एक्सिडेंट के बाद वो काफी पीछे जा चुके हैं एकदम बोल सकते हैं हम हिस्ट्री में जा चुके हैं इसलिए वो सोच रहे हैं कि वो एक्चॉल में इ और गंगाधरपन की खाशियत ये भी थी कि वो डरते नहीं थे उनको थोड़ा सा भी फिक्र नहीं होता था कि उनको कहां रुकना है कैसे रहना है कैसे मैनेज करना है चीजों को और उनका मेन कंसर उसमें उनका किस चीज में फोकस था तो उनका इस चीज में फोकस था कि उनको लैबरेरी जाना है असेटिक सोसाइटी का और वहां जाके लैबरेरी में कुछ बुक्स पढ़ने है और उनको history का जो riddle है, जो confusion है उनके life में उसको उनको clear करना है grabbing a quick lunch at a restaurant, he made his way to the town hall और उसके बाद वो अपना lunch खा लेते हैं restaurant में और उसके बाद वो town hall की ओर चले जाते हैं so student इस chapter में आप देख सकते हैं कि part wise, 1, 2, 3, 4 and 5 parts में हमको ये chapter दिया गया है और ये यहाँ पे आपका first part complete होता है, इसके आगे हम जो पढ़ेंगे वो इस story का second part हम read करेंगे yes, to his relief, the town hall was there and it did house the library, he entered the reading room and asked for a list of history books including his own अब वो रहात की सास लेते हैं थोड़ा सा, town hall पहुँच जाते हैं और वहाँ पहुचने के बाद वो finally library में पहुच जाते हैं library में वो reading room के अंदर enter करते हैं और reading room के अंदर जैसे ही वो जाते हैं तो वो कुछ history book के list दे देते हैं और उस list में उनका खुद का लिखा हुआ book भी क्या होता है, include होता है, सामिल होता है और उन्होंने जो history का book लिखा था वो five volumes में थे, one, two, three and four and five five volumes में उन्होंने history का एक book लिखा हुआ था, तो finally उनका five volumes का history का जो book है वो उनके table की उपर में आ जाता है और वो beginning से शुरुआत से अपने first volume of book से पढ़नाई start करते हैं volume one took the history up to the period of Ashoka, volume two up to Samudra Gupta, volume three up to Muhammad Gauri and volume four up to the death of Aurangzeb अब ये जो उनका volumes में books था, उसमें से first volume कहां तक था, तो period of Ashoka, Ashoka के period तक था second volume था Samudra Gupta के period था, third volume था Muhammad Gauri के period था and fourth volume था death of Aurangzeb के period था up to this period his history was as he knew it और इस fourth volume तक उसका history अभी तक वैसा ही था जैसे Ganga Dharpant को पता था, the change evidently had occurred in the last volume और जो भी changes आए थी वो उसके history book के fifth वाला जो volume था, fifth वाला जो volume था उसी में changes आए थे reading volume 5 from both ends in words, Ganga Dharpant finally converged on the precise moment where history had taken a different turn अब जो Ganga Dharpant का fifth volume था उसको वो कैसे पढ़ रहे थे, converged, मतलब उस book को वो सामने से भी पढ़ रहे थे पीछे से भी पढ़ रहे थे और finally एक point पे वो पहुसते हैं जहां पे history जो है वो change हो गया था That page in the book described the battle of Panipat and it mentioned that the Marathas won it handsomely और वो जो page था वो ये describe कर रहा था, Panipat में जो battle हुआ था, जो youth हुआ था और उसमें ये लिखा हुआ था कि Marathas ने वो युद्ध को क्या कर लिया था, जीत लिया था लेकिन actual में हमको पता, students हमने history books में भी पढ़े हैं कि जो ये पानीपत का लड़ाई हुआ था battle of Panipat उसमें actual में one नहीं हुआ था, उसमें लोग क्या हुए थे, defeat हुए थे Marathas लो लेकिन गंगधर पन्त, ना तो उन्होंने कोई book लिखा था, और ना ही ये सारी चीजे उन्होंने की थी actual में सिर्फ वो imagine कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा उनके साथ में हुआ होगा अब्दाली वोज रूटेड एंड ही वोज चेस्ट बैक टू काबूल बाई दे ट्रुम्पेंट मराथा आर्मी लेड बाई साधा शिवराव भाव और इस नेफ्यू दे यंग विश्वास रूँ आगे वो सोचते हैं कि जो अब्दाली है वो रूटेड मिन्स डिफिट हार गया था और उसके को पीछे-पीछे फिर काबूल जाना पड़ा मराथा, मराथास के पीछे-पीछे उनको काबूल जाना पड़ा और उसको कौन लीड कर रहा था, कौन उसका हैड था तो उसके head थे शदर सीव राव भाव और उनका जो nephew था उनका भतीजा जो था यंग विश्वास राव तो ये दोनों क्या थे उसके leader थे The book did not go into a blow-by-blow account of the battle itself और जो उनका book था वो blow-by-blow means step-by-step पूरा line से battle के बारे में नहीं बताया हुआ था Rather it elaborate in detail its consequence for the power struggle in India आया गया था गंगधरपंथ read through the account avidly और जो गंगधरपंथ है वो अपने उस book को बहुत ही avidly मतलब great interest के साथ बहुत interest लेकर के पढ़ रहे थे The style of writing was unmistakably his Yet he was reading the account for the first time और जब वो खुद का अपना book पढ़ रहे थे तो उनको ऐसा लग रहा था कि मानों वो इस book को पहली बार पढ़ रहें क्योंकि हम अभी अभी मैंने आपको बताया कि actual में ये चीज़े तो हुई नहीं थी गंगधरपंथ ने ना तो कोई book लिखी थी नहीं कुछ ऐसा हुआ था वो तो सिर्फ क्या कर रहे है इमेजिन कर रहे हैं इमेजिनेशन में वो सोच रहे हैं कि actual में उन्होंने book लिखा था वो भी five volumes का book लिखा था इसलिए फिर इसमें बताया गया है कि आगे जब वो book पढ़ते रहते हैं तो उनको ऐसा लगता है कि ये सारी चीज़े तो वो अपनी life में first time rate कर रहे हैं और इस battle का जो जीत था इस युद्ध में जो उनका विजय हुआ था वो खुद एक great moral booster नहीं था great moral booster means moral booster is a booster which boost our self confidence जो हमारे self confidence पो क्या कर देता है बढ़ा देता है तो इस युद्ध में जीत पाना सिर्फ उनके self confidence को increase नहीं कर रहा था बलकि माराथा ने क्या किया था पूरे northern इंडिया में अपना शासन क्या कर दिया था फैला दिया था the East India Company which had been watching these developments from the sidelines got the message and temporarily sell its expansionist program और East India Company मतलब जो bridge reserves लोग थे उन्होंने देखा कि माराथा लोग इतना जादा इंडिया में develop कर रहे हैं इंडिया में साइट से उन्होंने जब देखा कि माराथा जो है इतना जादा इंडिया में develop कर रहे हैं तो उन्होंने क्या किया message फैला दिया कि temporary sell means temporary कुछ समय के लिए रोग दिया जाए जो expansionist program जल रहा है expansionist program means धीरे धीरे करके जो हम अपना expansion करते हैं बढ़ाते हैं तो जो इस्ट इंडिया company के लोग थे उन्होंने ये decision लिया कि हम कुछ देर के लिए क्या करते हैं हमारा जो expansion को program हैं आगे तक हमारे सासन को बढ़ाने का जो program उसको कुछ देर के लिए temporary बन कर दिया जाए for the पेशावाज the immediate result was an increase in the influence of भाव शाहेब और विश्वास रहु इवेंच्वली succeeded his father in 1780 AD और पेश्वास के लिए जो तूरंत उनको जो result मिल गया था वो result किसके वज़े से मिला था कि वहाँ पे भाव शाहेब और विश्वास रहु जिन्होंने क्या किया था अपने father को succeed किया था मतलब जैसे कि एक राजा है वो शाषन कर रहा है और उनके मरने के बाद उनका बेटा क्या करेगा शाशन करेगा उसी तरीके से जो भाव साहिब और विश्वास रहो थे उन्होंने क्या किया था अपने फादर के बोल सकते हैं रूल को सक्सीड किया था पाया था 1780 AD में The Troublemaker दादा साहिब was relegated to the background and he eventually retired from state politics और यह जो दादा साहिब है एक्च्वर में यह कौन थे ट्रॉबल में करते हैं जिनको क्या कर दिया गया Assign to a lower state उनको थोड़ा नीचे का दर्जा दे दिया गया और वो फिर क्या हुए अपने position से retired भी हो गए To its dismay, the East India Company made its match in the new Maratha ruler Vishwas Rao और यहाँ पे एक डिस में एक शौक का बाद यह था कि जो East India Company के लोग थे उनको एक नया Maratha ruler देखने के लिए मिल गया जिनका नाम था Vishwas Rao He and his brother Madhav Rao combined political acumen with valor and systematically expanded their influence all over India अब वो और उनके जो भाई थे जिनका नाम था Madhav Rao Means Vishwas Rao और Madhav Rao दोनों आपस में मिल करके अपना political acumen and political acumen means political smartness ठीक है राजनेती को लेकि उनके अंदर जितनी भी smartness थी दोनों को मिला करके वो अपना valor अपनी बहादूरी को एक्टम systematic धन से use करके क्या कर रहे थे all over India पूरे इंडिया में अपना expansion कर रहे थे मतलब अपना सासन को वो बढ़ाते जा रहे थे the company was reduced to pockets of influence near Bombay, Calcutta and Madras just like its European rivals the Portuguese and the French और जो company मतलब जो British company थी वो धीरे धीरे क्या होती जा रही थी कम होते जा रही थी Bombay, Calcutta and Madras ठीक है जैसे कि European rivals में Portuguese और French है उसी तरीके से जो East India Company का जो उनका expansion था वो धीरे धीरे कम होकर के कहां कहां बज़ गया था बस Bombay, Calcutta and Madras में For political reasons the Peshwas kept the puppet Mughal resign alive in Delhi और कुछ political reason के वज़े से कुछ राजनितिक कार्णों के वज़े से जो Peshwas है वो puppet Mughal के तौर पे क्या हो गय थे Delhi में रुख गय थे In the 19th century, these de facto rulers from Pune were astute enough to recognize the importance of the technological age dawning in Europe और 19th century में these de facto De facto का actual मतलब क्या होता है? ऐसी चीज़े जो real में exist करती हैंगी ठीक है? ऐसी चीज़े या फिर कहें हम ऐसा fact जो real में exist करता हैं तो 19th century में कुछ ऐसी fact जो real में exist करते हैं इस world में कुछ ऐसे rulers जो कि Pune के थे वो बहुत जादा smart थे हैं और उन्होंने ये पहचाना की technological age का importance क्या है? ठीक है? dawning in Europe जो कि Europe में dawning means Europe में begin हो रहे हैं They set up their own centers for science and technology उन्होंने science and technology के लिए खुद अपना खुद का setup तयार किया Here the East India Company show another opportunity to extend its influence और East India Company को यहाँ पे कुछ अपना कुछ और क्या दिखाई दिया कुछ और opportunities दिखाई दिये कि कैसे वो अपने influence को मतलब अपने शाशन को अपने लोगों को और आगे तक बढ़ा सकते हैं It offered ad and experts उन्होंने क्या किया अपने साशन को अपने लोगों को अपने कमपनी को आगे पढ़ाने के लिए ad का इस्तमाल किया जो ad देते हैं और कुछ experts कभी इस्तेमाल किया They were accepted only to make the local and centers self-sufficient और वहाँ पे जो local centers थे सिर्फ उसको यह उन लोग क्या किया करते थे accept किया करते थे The 20th century brought about further changes inspired by the West 20th century में कही सारी चीजें क्या होई change हुई India moved towards some democracy अभी तक क्या हो रहा था कभी Marathas का शासन हो रहा था तो कभी East India Company का शासन हो था Britishers का रूल हो रहा था लेकिन 20th century जैसे आया तो कुछ चीजे चेंज हुई और अब सब लोग क्या होते थे democracy मतलब government select करने की और अब आगे बढ़ते हैं By then the Peshwas had lost their enterprise and they were gradually replaced by democratical elected bodies अब धीरे धीरे जो पेशवा हैं उन्होंने अपना जितना भी power था वो खो दिया और सारे लोग अब किसमें आगे बढ़ गए democratically elected body means governor को select करेंगे करके The Sultanate and Delhi survived even this transition largely because it will did no real influence और जो Delhi Sultanate ठीक है जो Delhi Sultanate है वो इस बात को लेकर की means transition को लेकर के survive कर रह था just because की वहाँ पे उनको कोई भी influence कोई भी बढ़ोतरी will did means दिखाई नहीं दे रही थी The sensei of Delhi was no more than a figure had to rubber stamp the recommendation made by the Central Parliament और जो Delhi का जो सहनसा था वो सिर्फ क्या चीज के लिए रह गया था कि Parliament में Central Parliament में जो भी decision लिया जा रहे है तो जो Delhi का सहनसा है वो उसमें क्या करेगा बस अपना बोल सकते हैं कि rubber print लगाएगा rubber stamp लगाएगा means सिर्फ उसको stamp लगाना है बाकी सारा decision call लेगा तो Parliament लेगा As he read on गंगधरपन began to appreciate the India he had seen और ये सारी बाते पढ़ते पढ़ते ये सारी बाते क्या कर रहे है गंगधरपन अभी history के book में पढ़ रहे हैं ये सारी बाते पढ़ते रहते हैं तो गंगधरपन जो है वो इंडिया को क्या करने लग जाते हैं appreciate करने लग जाते हैं उनको इंडिया को लेकर के वो सराहनी है महसूस करते हैं It was a country that had not been subjected to slavery for the white man It had learned to stand on its feet and knew what self-respect was फिर वो बोलते हैं कि इंडिया हमारे इंडिया एक ऐसा देस हैं जो कि किसी white man मतलब अंगरेजो का दास नहीं बना बलकि हमारे देस नहीं ये सीखा कि हम अपने पैरों में कैसे खड़े हो सकते हैं और हमारे अंदर हमारा self-respect आत्मसमान कैसा होना चाहिए from a position of strength and for purely commercial reason it had allowed the British to return ठीक है from a position of strength and purely commercial reason strength और purely commercial reason के कुछ position से ले करके उन्होंने क्या किया British को retain तक का permission दे दिया अलाओ कर दिया Bombay as the shawl outpost on the subcontinent that lease was to expire in the year 2001 according to a treaty of 1908 और जो Bombay का outpost था मतला military camp जो था तो अब तक जो भी चीजे चल रही थे उसको lease करने के लिए 1908 में जो उनका treaty बना था ठीक है according to treaty of 1908 मतलब 1908 में जो भी उनका treaty बना था वो कब जाके खत्म होने वाला था 2001 में गंगधर पंथ कुड नौट help comparing the country युद्ध को कैसे जीच सकते हैं तो find the answer he must look for the account of the battle itself और इस सवाल का जवाब ढूणने के लिए वो क्या करते हैं battle का युद्ध का book पढ़ने का सोचते हैं he went through the books and journals before him at last among the books he found one that gave him the clue it was भाव शाह बांची बाखर और उसके बाद वो बुक लेने के लिए जाते हैं वहाँ पे journal से पहले ही वहाँ पे बुक लेने के लिए पहुच जाते हैं और जब वो बुक लेने पहुचते हैं तो वहाँ पे उनको एक clue मिलता है और ये जो आपको given है भाव साहे बांची बाकर ये एक बुक का नाम है जिसमें ये सारे बैटल्स के बारे में mention है तो उनको ये बुक मिलता है और इसी बुक को पढ़ करके वो जाना चाहते थे कि actual में कैसे माराथास ने उस बैटल को विन कर लिया था और उसके बाद वो धीरे धीरे जो भाकर्स थे मतलब जो ये बुक है भाकर्स उनको बहुत सारे historical evidence मतलब इतिहास से जुड़ी हुई सबूते मिलते गई और उनको पढ़ने में बहुत जादा मज़ा आ रहा था sometimes buried in the graphic but doctored accounts he could sport the germ of truth और यहाँ पर सबसे पहले थो हम doctored account का मतलब समझते हैं doctored account हम उस चीज को बोल सकते हैं जिसमें जो history, historical चीजे हैं वो क्या हो जाती है? change हो जाती है तो जब वो बुक को पढ़ रहे थे तो कई बार उनको ऐसा लग रहा था कि वो doctored account है ठीक है जो उनके सचाई का क्या है एक तरीके का जम है he found one now in a three lines account of how close विश्वास राओ had come to being killed अब उनको एक चीज मिलता है, एक line मिलता है उस line के three lines ठीक है उस line के three lines पहले वो read करते हैं कि विश्वास राओ ने कैसे विश्वास राओ कैसा मारा गया and then विश्वास राओ guided his horse to the malli where the ally troops were frightened and he attacked them and God was merciful, a shot brushed past his ear even the difference of a teal season would have led to his death अब यहाँ पे जो विश्वास राओ है उन्होंने क्या किया था, अपने horse को guide किया था कि कैसे मैली, मैली means a brave fight जहाँ पे उनका पूरा का पूरा जो troop है troop यहाँ पे किसका है, British troop जो British लोगों का पूरा जूंड था British troop से कैसे वो लडाई करेंगे कैसे एक दूसरे के बीच अकर उनके बीच attack हो रहा है फिर आगे बता रहे हैं वो कि जो God हैं वो बहुत ही जादा merciful है मिन्स हमारे उपर हमारे जो God हैं वो बहुत दया दिखाते हैं और एक example की थ्रू बता रहे हैं कि जैसे कि आपने तील देखा होगा जिसको English में हम सीजम कहते हैं, ठीक है सीजम सीड जो आपके कीचन में होता है तील, एक छोटा सा तील, जितना दूरी होता है एक छोटा सी तील, वैसे ही उसकी गर्न और कान के बीच का सिर्फ उतना ही डिस्टेंस था एट एट ओकलॉक, दा लाइबरेरियन पुलाइटली रिमाइंडेट दा प्रोफेशर अब 8 बज आये रहते हैं गंगातारपंद जो अभी भी लैबरेरी में बैठ करके पढ़ते रहते हैं तो जैसे यहीं आड बजता है वहां का जो लैबरेरियन रहता है वो बहुत ही विरम्रता पुर्वक आता है और गंगातारपंद को याद दिलाता है कि अब 8 बज गया है, लेबरेरी बन करने का समय हो चुका है, गंगधर पंथ emerged from his thoughts, looking around he noticed that he was the only reader left in that magnificent hall, गंगधर पंथ जो रहते हैं वो काफी सोच में पड़े हुए होते हैं, फिर वो देखते हैं अपने चारों तरप और वो इस बात को notice करते हैं कि उस magnificent, इतने बड़े से hall म में वो एक अकेले ही अब रह गए हैं वहाँ पढ़ने वाले, I beg your pardon sir, may I request you to keep these books here for my use tomorrow morning, by the way when do you open, at 8 o'clock sir, the library smiled, here was a user and researcher right after his heart, उसके बाद जो गंगधर पंथ हैं वो उनसे थोड़ा sorry feel करते हैं और बोलते हैं कि मैं आप से request कर रहा हूं कि ये सारी bookे आप इस table के उपर ही रह warning आकर कि यहां फिर से पर सकू, फिर गंगधर पंथ उस librarian से question करते हैं कि वैसे ये library किते टाइम open होता है, तो librarian reply करता है कि सुबा 8 बजे, फिर librarian smile करने लग जाता हैं और वहाँ पे जो गंगधर पंथ रहते हैं वो user भी रहते हैं और researcher भी रहते हैं, as the professor left the table, he sort some book notes into his right pocket, absent mindly he also sort the barker into his left pocket, अब वहाँ पे गंगधर पंज बूक पढ़ रहे होते हैं, उस time पे उन्होंने कुछ important notes बनाया हुआ होते हैं, तो वो उन notes को अपने left pocket में रखते हैं और गलती से वो उस barker का जो भूक रहता है, उसको अपने right pocket में रख लेते हैं, और यहाँ पे यह हमारा second part भी complete होता है, इसके आगे हम अपना third part continue करेंगे, he found a guest house to stay in and had a frugal meal, he then set out for a stroll towards the Azad मैदान, और उसके बाद वो एक guest house पे जाते हैं, वहाँ रुकते हैं और वो कुछ frugal meal रहते हैं, frugal means जो साधा सा खाना होता है, जो बहुत ही less amount का रहता है, जो कम पैसे में मिल जाता है और simple स तो वो उस guest house में पहुचते हैं, अपना frugal meal लेते हैं और उसके बाद वो आजाद मैदान में थोड़ा सा stroll means walk करने के लिए निकल जाते हैं, in the मैदान he found a throng moving towards a pandal, अब वहाँ पे जैसे ही वो मैदान में पहुचते हैं, वहाँ पे देखते हैं कि कुछ throng, मतलब कुछ crowd, ल lecture was to take place, force of habit took professor गायतोंडे towards the pandal, अब वहाँ पे उनको ऐसा लगता है, पंडाल को देख करकी कि हो सकते हैं, वहाँ पे एक lecture होने वाला है, जो कि उनका आदत रहता है, वो एक professor रहते हैं, गंगधर पंत गायतोंडे, तो वो एक professor रहते हैं, और उनकी आदत रहती कि जहां भी वो lecture वगेरा देखते हैं, वो वहाँ पे पहुत जाते हैं, तो यह सारी चीजे देख करके जो गंगधर पंत गायतोंडे हैं, वो भी pandal की ओर जाने लग जाते हैं, अब जो lecture हैं, वो चालू हो चुका होता है, लोग वहाँ पे आते रहते हैं, जाते रहते हैं, लेकिन जो professor गायतोंडे हैं, वो वहाँ के लोगों की ओर नहीं देखते हैं, लेकिन वहाँ पे कोई इंसान नहीं है, फिर वो देखते हैं कि वहाँ पे जो प्रेसिडेंशियल चेयर है मतलब स्टेज के उपर में जो टेबल चेयर रखा हुआ है वो पूरी तरीके से खाली है और ये देख करके वो एकदम से हिल जाते है और जिस तरीके से एक मेगनेट चुमबक का टुकड़ा जो है वो लोहे से क्या होता है एक्ट्रेक्ट हो जाते हैं उसी तरीके से जो गंगधर पंथ हैं वो भी क्या हो जाते हैं उस प्रेसिडेंशियल चेयर की तरफ एक्ट्रेक्ट हो जाते हैं मतलब वो अब उस खाली चेयर की और जाने लग जाते हैं अब जो speaker मतलब यहाँ पे मान लिजी कि यहाँ पे एक stage बना हुआ है और इस stage के उपर हम बना लेते हैं कि एक table है एक table और एक chair है और वो table chair खाली है तो यहाँ पे side में जो रहते हैं बोलने वाले उनको हम क्या बोलते हैं speaker बोलते हैं तो जो speaker है जैसी देखता है कि गंगधर पंथ इस platform में जा रहे हैं तो वो थोड़ा सो soft हो जाते हैं रूख जाते हैं फिर लोगों से आवाज आती है audience में से आवाज आती है कि तुम chair खाली करो इस lecture series has no chair person अवी from the platform mister the chair is symbolic don't you know फिर उसी audience में से आवाज आती है कि यह जो lecture है इसमें कोई भी chair person नहीं है कोई भी main guest नहीं है तो तुम उस platform से हमारे उस stage से क्या हो जाओ दूर हो जाओ यह जो chair है सिर्फ एक as a symbolic हम यूज कर रहे है symbol के नजरिये से what nonsense whoever heard of a public lecture without a presiding dignitary प्रोफेसर गायता उंडे went to the mic and gave went to his views अब वो बोलते हैं जो गंगधर पन गायतों दे हैं वो बोलते हैं कि यह कितने बेवकूफी वाला बात है कि कौन सा ऐसा public lecture होता है जिसमें कोई भी presiding dignitary नहीं होते हैं कोई भी chair person नहीं होते हैं ऐसा कौन सा lecture होता है उसके बाद जो प्रोफेसर गायतोंडे हैं वो mic की तरब चले जाते हैं और अपने सोचने का नजरिया लोगों को कहने लग जाते हैं लेडिज एंड जेंटलमें एक ऐसा lecture जिसमें की unchaired हो मिन्स कोई भी chair person नहीं हो वो ऐसा है मानो जिस तरीके से Shakespeare का जो drama है Shakespeare ने एक जो नाटक लिखा था उसमें का जो main character वो कौन था Prince of Denmark वो ही उस नाटक में नहीं था तो ये अगर ऐसा lecture जिसमें chair नहीं हो वो तो मानो की वो एक Shakespeare की नाटक की तरह है लेकिन जो audience है वो इन सारी बातों को सुनने के mood में बिलकुल भी नहीं थी और जो audience है वो कहती है कि मुझे हमें कुछ भी ना बताओ हम लोग इस chair मतलब हम इस chair के में रहने वाले लोगों से इस chair के remarks से क्या हो चुके हैं बहुत जाद हम सीख हो गए है means हम परेशान हो गए है then we only want to listen to the speaker we abolize the old custom long ago keep the platform empty please उसके पास जो audience है वो बोलते हैं कि हम लोग से speaker को सुनना चाहते हैं हम कोई chair person को नहीं सुनना चाहते हैं हमारे lecture में कोई भी chair person नहीं है और हमने अपना जो पुराना custom था पुराना जो रिती रिवास था वो क्या कर दिया है खत्म कर दिया है तो इसलिए प्लेश आप हमारे इस platform को क्या कर दीजे खाली कर दीजे बट गंगधर पंथ had the experience of speaking at 999 meeting and had faced the pune audience at its most hostile लेकिन गंगधर पंथ जो थे उनको 999 seminar में बोलने का experience था अनुभाव था और उन्होंने पुने में ऐसे audience को face किया था जो बहुत जादा hostile थे ठीक है जो बहुत जादा मतलब गंगधर पंथ की बाते ही नहीं सुन रहे थे लेकिन उन्होंने अपने बातों से उन्हें क्या कर लिया था manipulate कर लिया था he kept on talking इसलिए वो बोलने में लगे रहे क्योंकि उनके अंदर इतना confidence था कि आज audience लो उनके against बोरें लेकिन उनके अंदर confidence इतना जाता था कि वो बोलने से रुखते नहीं है he soon became a target for a shower of tomatoes, eggs and other objects लेकिन बहुत जल ऐसा हुआ कि सारे audience लोग गंगधरपन के उपर टमाटर, अंडा और बहुत सारी चीजे फेक करके उनको मारने लग जाते हैं but he kept on trying valiantly to correct this sacrilege लेकिन अभी भी वो कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी भी तरीके से अपना sacrilege मतलब अपने disrespect को बहादूरी से क्या कर सके वो सुधार सके finally the audience swarmed to the stage to eject him bodily and in the crowd गंगधरपन्थ was nowhere to be seen finally क्या होता है सारे audience इतने परिशान हो जाते हैं कि गंगधरपन्थ को उठा कर ही बाहर फेक देते हैं अब जो गंगधरपन्थ रहते हैं उस भीड में वो अब दिखाई नहीं देते हैं मतलब यह हुआ कि गंगधरपन्थ को बाहर उन्होंने फेक दिया है या फिर छोड़के आ गया है